lcm का यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम सॉल्व करने वाले हैं। वह छोटे से छोटी संख्या ज्ञात करो जिसे 20, 25 तथा 30 से भाग देने पर क्रमशः 8, 13 तथा 18 शेष बचे। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हमको छोटी से छोटी संख्या ज्ञात करनी है और फिर उसके बाद जो है आठ, तेरह, अठारह शेष बचाना है। तो सबसे पहले 20 से भाग देने पर 8 शेष बचाना है, तो हम क्या करेंगे, 20 में से 8 को घटाएंगे। तो सबसे पहले 20 में से 8 को घटाएंगे और 25 में से 13 को घटाएंगे और 30 में से 18 को घटाएंगे। तो 20 में से 8 को घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, 12। उसके बाद 25 में से 13 को घटाना है तो भी कितना आ गया, 12। और 30 में से जो है 18 को घटाएंगे तो भी हमारे पास आ जाएगा 12। अब तीनों का जो शेष है वो है 12, यानी कि इन तीनों संख्याओं का जो lcm होगा उसमें से जो है हम 12 घटा लेंगे। तो lcm निकाल लेते हैं। 20, 25, 30 का lcm हो जाएगा 20, 25, 30। पहले 2 का भाग जा रहा है इसमें, तो 2 का भाग देंगे तो 10, 25 ऐसा कैसे ही, और 30 के हो जाएंगे 15। फिर वापस 2 का भाग देंगे 5, 25 और 15। अब वापस 3 का भाग जा रहा है तो 3 का भाग देंगे तो 5 ऐसा कैसे ही, 25 ऐसा कैसे ही, और इधर हो जाएगा 5। वापस 5 का भाग देंगे तो 5 का हो जाएगा 1, 25 का 5, वापस 1, और फिर 5 का भाग देंगे तो तीनों हो जाएंगे 1 1 1। अब जो ये गुणनखंड आए हैं इनका हम जो है गुणा कर लेते हैं। तो 2 गुणा 2 गुणा 3 गुणा 5 गुणा 5। अब इन सभी संख्याओं का जो है गुणा करते हैं। 5 का 5 से 25, 25 तिया पिचहत्तर, पिचहत्तर दूनी डेढ़ सौ और डेढ़ सौ को 2 से करेंगे 300, यानी कि 300 जो है इसका lcm आ गया है। अब हमको 12 जो है शेष बचाना है। तो 12 शेष बचाने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, इस 300 में से जो है इस 12 को हम घटा देंगे। 300 में से 12 को माइनस कर लेंगे तो हमारे पास आ जाएगा 288। 288 इधर हम माइनस करके देख लेते हैं एक बार को मिटा के। तो 300 में से हमने 12 को घटा लिया तो हमारे पास आंसर आ गया 288। यानी 288 एक ऐसी छोटी से छोटी संख्या है जिसमें 20, 25, 30 से भाग देने पर 8, 20 से भाग देने पर 8, 25 से भाग देने पर 13 और 30 से भाग देने पर 18 शेष बचता है। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर।